समाजवादी पार्टी के पिछला वर्ग प्रकोष्ट के प्रदेश अध्यक्ष एवं विधान परिशा सदस्टे डॉक्टर राजपाल कष्ट अपने शुक्रवार को सरकिट हाउस के सभागार में मीडिया से रूबरू होते हुए कहा कि यूपी की जनता समाजवादी पार्टी के रास्ट्री अध्यक्ष अकली शियादो को मुक्यमंट्री बनाने का काम करेंगे इस औसर पर पार्टी के नी विर्तमान जिलाध्यक्ष नगीना प्रशाद साहनी पूर जिलाध्यक्ष अधी शियादो पूर्व मंत्री जगदी शियादो सहित पार्टी के अन्न जनपद गोरकपुर में प्रेस्वारता है आज तो स्वर्गी जमुना निशाज जी की पूनतिती है ओश्का भी सद्धानजली सवा बड़ी सद्धानजली सवा हो रही है कल निशादों की महापंचायती महाराज गंज में आओ लगातार मैं दौरा कर रहा हूं साथी साथ में आपने देखा होगा पिछले दिनों समाजवादी विजाईरत गोरकपुर में आया था जिस जो एतिहासिक भीर जाति धरम बंधनों को तोड़के माननी अकलेश जादोंजी को सुनने और देखने आई थी उससे मैं पूरे दावे के साथ में पूरे विश्वाद के साथ में कह सकता हूं कि गोरकपुर की सारी सीटे समाजवादी पार्टी जीतने जा रही है कवों की बर्तमान में मुक मंत्री इसी जिले के मुक मंत्री है और प्रदेश का विकास तो छोड़ जाओ जिले का भी विकास नहीं कर पा रहे हैं तो ये बताएए ये सभी नारा देते थे सबका साथ सबका विकास विकास केवाल योगी आदितनात जी अपना कर रहे हैं और नाम बदलने का काम कर रहे हैं और सोयम भी तीन बार नाम बदल चुके अपना बताओ पहले अजे सिंग विश्ट थे फिर आदितनात योगी हुए बताओ, तीन बार तो स्वयम, तो इनके पास कोई काम नहीं है, केवल नाम बदलना, अब उदगार्टन का उदगार्टन, और कोई नहीं, हर मोर्चे पे विफल हो गई सरकार को, उत्तर प्रदेश की जंता हटाएगी, और इतने बहुमत से हटाएगी, आपने देख लिया मैंने इतिहास, राजनेतिक इतिहास में जितने लोग है, जितने सीनियर से सीनियर लोग है, न कभी किताम में पढ़ा, न दुनिया के किसी राजनेता का इतना बड़ा स्वागत देखा, कि पूरे सुबे से चालू हो, पूरे दिन चले, पूरी राज चले, अगले दिन का अच्छी हूँ और कहीं उत्षा में न कमी थी ना भीड में कमी थी बिना खाए पिये इतना अच्छा और इतना मैंने दीवानगी पन समाजवादी पार्टी और हमारे नेता मान्य अखलेट स्यादो जी को मैं उस जनता को प्रणाम करता हूं धन्यवाद देता हूं जिन्नों दिखा दिया कि उत्तर प्रदेश में पूरव से लेके पस्चिम तक बीजेपी का सफाया होगा अब मान्य अखलेट स्यादो जी बनने जा रहे हैं इसलिए घबराई हुई सरकार ने एक कानून बापस लिया है और ये कानून बापस लिया है मान्य अखलेट स्यादो जी के जो उत्तर प्रदेश में बढ़ते हुए जरादार, जो किसान जुड़ रहे हैं, नौजवान जुड़ रहे हैं, और जिस तरीके से मैं किसानों को धन्नवाद देता हूँ, कि किसानों ने मजबूती से लड़ाई लड़ने का काम किया समाजवादी पार्टी के नेता कारकर्ताओं को धन्थबाद देता हूँ कि उन्हों ने बिना इसकी परवाद किये हुए कितने लोगों को जेल भेजा कितने लोगों को मुकदमा लगाया मन्नी राश्ट्रिय अध्यक जी को दो दो बार गिरपतार करने का काम किया किसानों के मामले में ये समाजबादी पार्टी और कारकरता उत्तरप्रदेश की जनता की जीत है लेकिन ये सडेंत कारी है ये इनको अब हटाना पड़ेगा और अभी तो इनसे महगाई और सारी लोगों को रोजगार लेना है अगर उत्तरप्रदेश में रोजगार लेना है, सम्मान लेना है, महगाई कम करानी है लोगों को अपनी खेती बचानी है और नौजबानों को अपना सम्मान बचाना है तो उत्तार प्रदेश से बीजेपी को हटाना पड़ेगा मान्नी अखलेश यादोजी को लाना पड़ेगा